हाय एवरीवन, स्वागत है आपका चैनल StudyJet में। 12 तारीख को Durga Shakti और असिस्टेंट Revenue Clerk का जो एग्ज़ाम है उसके रिगार्डिंग कुछ गाइडलाइंस हैं जो अब की बार एचएसएससी ने चेंज कर दी गई है। तो क्या कुछ गाइडलाइंस हैं तो उन्हीं के बारे में बात करने वाले हैं। तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स हैं वीडियो को कंप्लीट देखें। तो देखिए क्या कुछ गाइडलाइंस है कि जो भी कैंडिडेट ओ एम आर शीट खाली छोड़ना चाहता है, जो भी पहले जैसे कि पीछे ब्लैंक शीट मिली थी ओ एम आर शीट, तो उस पर आपको अब क्रॉस का निशान करना होगा खुद से, और कैंसिल, कैंसिल्ड यहाँ पर जिस यहाँ पर जैसे कि लिखा गया है कैंसिल्ड इस प्रकार से लिखना होगा। साथ ही साथ दूसरी है कि जो मेन मेन पॉइंट्स है वही बता रहा हूँ मैं, और बाकी जो गाइडलाइंस हैं वो आप खुद से पढ़ सकते हैं। तो और साथ ही साथ आप वैक्सीनेट होनी चाहिए, जो वैक्सीन कोरोना वैक्सीन लगती है आपकी वो एडवाइज़ की गई है, अपन कंपलसरी नहीं है कि आपको लेके जानी है, एडवाइज यहाँ पर लिखा गया है, यानी कि आप फुली वैक्सीनेटेड होनी चाहिए, दोनों डोज आपकी लगी होनी चाहिए। और मास्क आपको ले जाना है, कोई भी एंट्री नहीं मिलेगी विदाउट मास्क कैंडिडेट जो भी आएगा उसको एंट्री नहीं मिलेगी जो भी विदाउट मास्क है, यानी कि अपना मास्क ज़रूर ले जाएँ। और फिर देखिएगा कि जो आपकी फ़ोटो है, जो admit card पर आपको फ़ोटो पेस्ट करनी है, जो भी अटेस्टेड करानी है आपको, वो दो रिसेंट फ़ोटोग्राफ लेनी है। एक उस उन फोटोग्राफ पर आपके डेट और टाइम मेंशन होना चाहिए, यानी कि जो भी आप अटेस्टेड करवाएँगे और साथ अपने ले जाएँगे उस पर डेट और टाइम मेंशन होना चाहिए। जैसे कि ये आपकी फ़ोटो होती है, ये आपकी फ़ोटो हो गई, तो इसमें नीचे आपका डेट यहाँ पर और टाइम आपका मेंशन होना चाहिए कि कब ये खिंचवाई थी। और जो फ़ोटो है आपकी ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए, दो तीन महीने पुरानी होनी चाहिए। और जो आपकी एग्ज़ाम सेंटर होगा उसमें आपको जाते ही आपकी बायोमेट्रिक होगी, थंब थंब इम्प्रेशन आपका, यानी कि थंब की प्रिंट ले जाएँगे, फिर आपका शायद रेटिना भी चेक होगा। एग्ज़ाम में एंट्री करोगे तब भी आपका इस प्रकार बायोमेट्रिक होगा, और एग्जिट करोगे यानी कि आपका पेपर देकर आप बाहर आओगे तो आपको सीधा बाहर नहीं आना है, अपनी बायोमेट्रिक करवानी है। अगर आप बीच में कोई सा भी स्टेप मिस कर दिया तो आपका जो एग्ज़ाम है वो रद्द हो जाएगा और आपका कैंडिडेचर यानी, यानी कि आपको आगामी जो भी सरकारी एग्ज़ाम होंगे वो देने नहीं दिया जाएगा आपकी अगर बायोमेट्रिक मिसमैच हुई तो। तो ये इम्पोर्टेंट न्यूज़ हैं जो अब 12 तारीख को एग्ज़ाम होने वाला है Durga Shakti और असिस्टेंट Revenue Clerk का। तो ये अपडेट थी आज की, और जो बाकी गाइडलाइंस हैं वो आप खुद से पढ़ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट इसी प्रकार की अपडेट में, और अभी भी कोई डाउट बच गया हो आपका तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट इसी प्रकार की अपडेट में, धन्यवाद।